लो चल दिए हम इन जानी पहचानी राहों को छोड़कर, जैसे जिंदगी भाग रही हो हमसे मुंह मोड़कर। जो थे हमने यहाँ जिए, याद आ रहे हैं वो पल हजार। आओ स्कूल के पहले दिन से अब तक के सफर को Jee लें फिर एक बार। आए तो थे हम गले में बोतल लटका के, पीठ पर बड़ा सा बैग टांगे, वो छोटे छोटे कदम और बड़े बड़े आंसू, वो नीली यूनिफॉर्म केजी की, सुहाने दिनों की याद आ गई। छोटे से हम और कार्टूनों से भरी हमारी दुनिया,
Good morning, boys, my good boys. Sit down.
वो गुड मॉर्निंग का लंबा सा गाना गाना, ना पढ़ने के नए नए बहाने खोज कर लाना, चोट लग जाए कभी तो एक दूसरे को संभालना और सस्ते जादू करके अपने आप को वर्ल्ड क्लास मैजिशियन समझना, वो हाथ उठाकर मे आई कम इन मैम बोलना, सिर्फ अपने दोस्तों के साथ ही बैठकर किताब खोलना, जिगरी यारों के साथ स्टोन पेपर सीजर खेलना और पिकाचू में हारने वाले को थप्पड़ मारना, वो लम्हे हमेशा सहेज के रखना चाहता हूं। पांचवी में पेन से लिखने का एक्साइटमेंट ही अलग था। पूरे पाउच को ट्राइमैक्स, पार्कर, न जाने कौन कौन से पेन से भर लिया था। ग्रेटिट्यूड डे तो सबसे पहले इसी क्लास में मना लिया था। पढ़ाई लिखाई का बोझ तो बढ़ गया था, साइंस और एस एस टी तीन तीन भागों में बढ़ गया था। शरारत तो माँ बाप के डर से कम कर ही रहे थे, पर कमबख्त F A one, F A two, S A one, S A two एक के बाद एक हमें तंग कर रहे थे। देखते देखते पहुंच गए क्लास एट में।
So we were doing the chapter Tangerine the Wasp, right? Yes, ma'am. Take out your books, boys.
बुक लाया है? तू भी नहीं लाया भाई है।
अब दोस्त दोस्त नहीं रहे, भाई बन गए। स्कूल में रहने का सिंपल सा फंडा था, एनेक्डोटल का बड़ा सा डंडा था। क्लास में बेंचों को युद्ध भूमि बनाकर पेन फाइट किया करते थे, पेपर प्लेन बनाकर उड़ान भरा करते थे। और जब ये उड़न खटोले टीचर्स के पास पहुंचते थे,
Who did that? Who's the one? Who did it? Did you do it? Get up. Both of you get up. Get up. Did you do it or not? He's saying yes. He's saying what? Please leave the class. Leave the class right now.
तब ये टीचर्स हमें क्लास से बाहर निकाला करते थे। प्लेग्राउंड था हमारा शालीमार, जहां जाने के लिए थे हम बेकरार।
Good morning, boys. Let's go for games.
और किसी सब्स्टिट्यूशन टीचर ने हमें दिया गेम्स, उनके लिए बढ़ जाता था हमारा प्यार। कक्षा ग्यारहवीं में तो अलग ही मजे थे यार, बॉस्को फिएस्टा करा दो दो तीन बार। दो दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, स्कूल रहता पूरा साल इतना जगमग, मन में रह गई ये बात। किंडल ने लाइब्रेरी की शान को बढ़ाया, <laughs> लेकिन बेचारा हमसे ना बच पाया। अलार्म सुनने से मिलता था हमको सुकून, परेशान हो गए सेबेस्टियन सर, उनको क्या पता था ये था अलार्म सुनने का जुनून। दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम, स्कूल ब्रेक है सबसे ज्यादा बदनाम। ईद की बिरयानी, हम्म, जिसे देखकर मुंह में आता था पानी, और पनीर की सब्जी जिसको हम सबको मिलकर थी खानी। फास्ट ट्रैक के रोल या इबनेजर का डोसा, कोई भी कहीं से भी आ सकता है, किसी पर मत करो भरोसा। ट्वेल्थ में तो आ गए, पर दिमाग था थोड़ा कच्चा। कहते टीचर्स मैच्योर हो जाओ, रहेगा तुम्हारे लिए अच्छा। उस लंच बॉक्स का भी क्या कहना, जो चुपचाप दोस्त के बैग से निकाला था। हमने आधा लंच ब्रेक से पहले ही खत्म कर जाना था।
चुपचाप क्लास से निकल जाते थे, कभी कभी पकड़े भी जाते थे। This teacher that teacher, और कुछ ना मिले तो इन्फर्मरी का बहाना बनाकर बच भी जाते थे। आज स्कूल से अलविदा कहने जा रहे हैं। अपना बचपन खोता देख आंखों में आंसू आ रहे हैं। कितनी जल्दी बड़े हो गए हम। अब नई जिंदगी को अपनाना होगा। अपने यारों का साथ छोड़ इस स्कूल से जाना होगा। इन यारों की याद बढ़ी आएगी जब जिंदगी अपनी मुश्किलें दिखाएगी। दोस्तों, बस यही कहूंगा, साथ भले छूट जाए, यारों को याद रखना और बॉस्को से जुड़ी हर याद को अपने साथ रखना।